1 कप चाय पी लो मेरे तरीके से बनाकर, सर्दियों में रोज़ सौ से ज़्यादा बीमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक बार आपके साथ इम्यूनिटी बूस्टर चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। कितना भी खांसी जुकाम रहता है, गला ख़राब रहता है, कफ जम गया है, बलगम जम गया है, नहीं निकल रहा है, आवाज़ साफ़ नहीं आती है, तो ये चाय आपके लिए बहुत कमाल की है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने काली मिर्च के दाने ले लिए हैं, आठ से दस दाने हैं। दो से तीन कप चाय मैं यहाँ पे बनाने वाली हूँ, उसके अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें लूँगी। काली मिर्च आप जानते हैं, कितना भी कफ हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, बलगम हो, सबको दूर करता है, बहुत ही ज़्यादा कारगर है। और यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने ले लिया है। अदरक भी गला साफ़ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, खांसी जुकाम को दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो ये दोनों चीज़ें मैंने इसमें ले ली है और अब मैं इसे कूटने वाली हूँ। आपको काली मिर्च का पाउडर नहीं इस्तेमाल करना है, फ्रेश काली मिर्च का इस्तेमाल करें तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसे अच्छे से बारीक कूट लीजिए। अदरक को भी बारीक कूटना है ताकि इसका जो रस है वो आसानी से चाय में जा सके। यहाँ पे दोनों चीज़ों को मैंने निकाल लिया है। अब एक नई चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, हो सकता है आप इसके बारे में जानते हो, ये है मुलेठी। आपने बहुत बार टीवी एड में भी सुना होगा मुलेठी का नाम। जब चाय की बात आती है तो मुलेठी की बात आती है। मुलेठी क्यों? ये आपके गले को बहुत अच्छे से साफ करती है। कितना भी कफ जमा हो गया है, खराश रहती है, आवाज़ साफ नहीं आती है, आवाज़ फटी फटी आती है, सबके लिए रामबाण इलाज है। ये सिर्फ गले के लिए अच्छा नहीं होता है, स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। मुलेठी बहुत ही बढ़िया चीज़ है, बहुत ही बढ़िया जड़ी बूटी है। तो यहाँ पे हमें सारी नहीं यूज़ करनी है, एक डंडी मैंने ली है और इसका ना पाउडर भी मिलता है मार्केट में, पर पाउडर मत लीजिएगा, इस तरह से डंडी मंगा लीजिएगा क्योंकि ये हमें पता है शुद्ध है। पाउडर में क्या क्या मिला है ये हमें नहीं पता होता है। काफ़ी टाइट होती है ये डंडी, ये देखिए मैं इसे कूट रही हूँ तो नहीं कूट रही है, थोड़ी सी मेहनत लगती है। तो यहाँ पे मैं इसे कूट लेती हूँ, एकदम पाउडर तो नहीं होगा पर जितना हो सकेगा हम उतना इसे कूट लेंगे। यहाँ पे जब मैंने इसे कूटा तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। अब ये मुझे दो या तीन कप चाय बनानी है तो बहुत ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना है, सिर्फ आधी डंडी मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे थोड़ा सा मैं कूट देती हूँ ताकि जब मैं इसे चाय में डालूँ ना तो इसका जो फ्लेवर है, इसका जो पूरा रस है वो सारा चाय के अंदर आ जाए, उसके सारे बेनिफिट हमें मिले। अब बहुत सारे लोगों के दिमाग में आ रहा होगा ये मिलेगा कहाँ, ये किसी भी पंसारी की दुकान पे आसानी से मिल जाता है। नहीं मिलता है तो मैंने तो ऑनलाइन मंगाया है, मैं ऑनलाइन लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से ख़रीद सकते। काफ़ी सारा आ जाता है, बहुत महंगा नहीं है और बहुत पूरी सर्दियाँ आपकी निकल जाएंगी। इसे इस्तेमाल करिए, कोई महंगी चीज़ नहीं है पर गले के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। रोज़ इसकी 1 कप चाय बना के पीजिए, देखिए रिज़ल्ट, आप खुद कहेंगे मैम वाकई बहुत बढ़िया चीज़ है। मैंने इसे अच्छे से कूट लिया है और जितना कूट सकती थी, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं होगा। अब चाय की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे 2 कप मैं चाय बना रही हूँ, 2 से 3 कप बनेगा, कप के अकॉर्डिंग है, कप कितना छोटा बड़ा है। तो यहाँ पे पैन में मैं 2 कप ये पानी डाल रही हूँ और अब इसके अंदर मैं कुछ चीज़ें डालूँगी। अभी मैंने गैस को ऑन नहीं किया है, पहले मैं गैस को ऑन कर लेती हूँ। गैस को ऑन करने के बाद हमें क्या करना है, जो अदरक और काली मिर्च हमने कूट के रखी थी सबसे पहले वो डालेंगे, ताकि जितना भी काली मिर्च का फ्लेवर है, जितना भी अदरक का रस है, वो पानी में अच्छे से चला जाए। तो जितना देर इसे उबालेंगे ना उतना अच्छा फ्लेवर आएगा, उतने अच्छे से हमारी चाय बनेगी और उतना ही अच्छा रिजल्ट हमें मिलेगा। यहाँ पे मैं कुछ तुलसी के पत्ते इसमें डाल रही हूँ। तुलसी आप जानते हैं गले के लिए बहुत अच्छी होती है, खांसी जुकाम में हम लोग तुलसी की चाय पीते हैं। लोगों को कोरोना हुआ था, कोरोना में बहुत लोगों ने तुलसी की चाय पी, तो ये एक इम्यूनिटी बूस्टर है। खांसी जुकाम से अगर बचना चाहते हैं ना तो डेली सर्दियों में तुलसी की चाय पीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। 2 चम्मच मैं यहाँ पे चाय पत्ती डाल रही हूँ और चाय पत्ती से Energy मिलती है। अगर आपको बहुत ठंड लगती है ना, सर्दी में हम लोग कितनी चाय पीते हैं, उसे ठंड दूर होती है। तो ज़्यादा मैं नहीं कह रही हूँ पहने, पीने के लिए, क्योंकि बहुत लोग कहेंगे चाय नुकसान करती है, एसिडिटी करती है। मैं ज़्यादा नहीं कह रही, सिर्फ 1 कप रोज़ कह रही हूँ। अब इसके अंदर मैंने ये मुलेठी वाली डंडी डाल दी है और जो हल्का सा पाउडर था वो भी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। तो इसको हमें अच्छे से उबालना है 5 मिनट के लिए। चाय मैंने यहाँ पे गैस को ना लो मीडियम पे कर दिया ताकि ये उबलती भी रहे और जितने भी सारी चीज़ें हमने इसमें डाली है उनका फ्लेवर जो है वो पानी के अंदर आ जाए। तो यहाँ पे मैंने 5 मिनट इसे उबाल लिया है अच्छे से ताकि एकदम गाढ़ा हो जाए और उसके बाद मैं इसमें दूध डालूंगी। अब आती है दूध की बारी। तो यहाँ पे मैं टोन्ड दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप फुल क्रीम भी कर सकते हैं, डबल टोन करते हैं वो कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 2 कप चाय के लिए मैं 2 कप यहाँ पे दूध डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से दूध की क्वांटिटी रख सकते हैं। हर किसी का टेस्ट जो होता है वो अलग होता है, कोई ज़्यादा दूध वाली चाय पीता है, कोई कम दूध वाली पीता है, तो आप अपने हिसाब से दूध की क्वांटिटी रख लीजिएगा जैसी आपको पसंद है। तो यहाँ पे हमारी 2 से 3 कप चाय तैयार हो जाएगी।
और यहाँ पे मैंने अभी तक मीठा नहीं डाला है कि मैं मीठे की जगह क्या इस्तेमाल करने वाली हूँ वो सब मैं आपको बताऊँगी। तो फ़िलहाल के लिए यहाँ पे ये देखिए चाय में उबाल आना शुरू हो गया है। इसे हमें दो मिनट के लिए अच्छे से उबालना है, तीन चार उबाल देने हैं। और यहाँ पे दो हरी इलायची मैं डाल रही हूँ। हरी इलायची डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है, साथ ही चाय के टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। तो इसे मैं दो से तीन मिनट अच्छे से उबाल लूँगी ताकि जितनी भी चीज़ें हैं ना वो अच्छे से इसके अंदर घुल मिल जाएँ, सबका फ्लेवर चाय के अंदर आ जाए। जब हम चाय पिए तो वो सारे गुण जो इसमें आ चुके हैं वो हमें मिले। तो यहाँ पे दो से तीन उबाल इसको अच्छे से दे दीजिएगा। जल्दबाजी मत करिएगा चाय बनाने में। बहुत लोग क्या करते हैं ना, एक उबाल दिया हो गई चाय तैयार, ऐसे नहीं करना है। दो से तीन उबाल दीजिएगा ताकि अच्छे से सारे फ्लेवर्स आ जाएँ। और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ, अभी तक मैंने मीठा नहीं डाला है तो मैं मीठे के लिए क्या करने वाली हूँ वो भी मैं बताती हूँ, क्योंकि यहाँ पे हम इम्यूनिटी बूस्टर चाय बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैं चीनी का तो इस्तेमाल करूँगी नहीं इस रेसिपी में। तो यहाँ पे दो से तीन उबाल मैंने दे दिया है। गैस को बंद करेंगे और बंद करने के बाद यहाँ पे मैं गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। सर्दियों में गुड़ बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है, खून की कमी रहती है उसे दूर करता है। अगर आप चीनी नहीं पसंद करते हैं तो चीनी की जगह गुड़ डाल सकते हैं या फिर इसमें शहद भी डाल सकते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं हमें गुड़ नहीं डालना तो आप गैस बंद करने के बाद शहद को डाल सकते हैं। एकदम गरम-गरम उबालना नहीं है शहद को। तो गैस बंद करने के बाद डाल दीजिएगा। मैंने गुड़ डाल दिया है, गुड़ को अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये हमारी बहुत ही लाजवाब, टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा लाजवाब है, साथ ही हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा लाजवाब है। ये देखिए चाय तैयार हो गई है। ऐसी चाय मार्केट में आपको कहीं नहीं मिलेगी, कितनी भी कोशिश कर लीजिए, ये सिर्फ घर पे ही बनेगी। और ये 1 कप चाय आपको 100 से ज़्यादा बीमारियों से निजात दिलाएगी, इस बात की गारंटी है। इम्यूनिटी बूस्टर चाय है। डेली सर्दी में 1 कप आपको इसे पीना है और इसका जो रिज़ल्ट है मेरे साथ ज़रूर शेयर करना है। आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक।